कर दो करते हैं कि बताएं करतार आंसर बताएं फॉर्टी नंडेट हो गया सभी वाला के एक बार यह आंसर लिख दें आगे बढ़िए एक आदर्स गैस के ताप को टेम्परेचर कम कर रहे हैं वही इस्पीड को कम होना पड़ेगा इस्पीड को कम होना ही पड़ेगा बताएं टेंप्रेचर कम कर रहे हैं तो स्पीड को कम होना पड़ेगा ये कॉश्चन सबको समझ में आ गया एक बंदू को चलाने के 8 सेकंड बाद उसकी प्रद्वनी सुनाई देती है ठीक है अब इसको देखिए एक आदस गैस के ताप को कम कर रहे हैं तो आपको पता है वेलोसिटी से कैसा रिलेसल होगा और कानाइटिक एनरजी का टेंप्रेचर से डारेक्ली आपको ये फॉर्मूला नहीं याद है रूट थ्री आइटी अपोन हैं टेंप्रेचर कितना हो रहा है 927 अरे कैल्विन में भी बदल लो तो कैल्विन में क्या बदलने जरूर है हाँ 273 जोड़ दो हुआ यह बन फॉर्ट है टैंप्रेचर बन फॉर्थ हैो इस पीड आदी हो जाएगी अ WIN कि टैंप्रेचर बन फॉर्थ हो रहा है पता के से बढ़ जाता है यह इफ excessive हो रहा है को कि एक स्विटिट्स काट्विट राम राम आंसर बता दachen वेकर तो टेम्प्रेचर बन फोर्थ कर रहे हैं तो इस्पिड को आदा कर दो तो प्रानमिक मान का आदा कर दो आदा भी टेम्प्रेचर कम होगा तो इस्पिड को कमी होना पड़ेगा बताईए आरेमेस और एम का रिलेशन बताईए बिकी भी बता रहे हैं मुहित भी भी बता रहे हैं बताईए At a given temperature the RMS velocity of molecule of the gas is बोल दो बताएं आंसर बताएं मुहित D बता रहे हैं तो B RMS का आपको formulae याग है route 3RT upon M तो B का जो M से relation है वो inversely proportional route M है तो अड़वार के बर्गमूल के बित्कुमान पाती आंसर D बोल है तो किरनाज D बता रहे हैं मुहित भी डी बता रहे हैं आगे बढ़ना होगा गनी का बेग दिया है और गेस अड़वों का बर्गमान बेग दिया है बता दे आंसर बता दे आंसर बता दे आंसर बता रहे हैं साउंड की वेलोसिटी फिर मुह ने दिये गेस की वेलोसिटी और आपको पता है साउंड के साथ आता है गाना गामा और आरेमेस बन टो थ्री तो यहां थ्री आ जाएगा एक गेस के मॉलीक्यूल की स्पीड है दोनों को डिवाइड कर दो तो आंसर आ जाएगा रूट गामा अपकों थ्री आंसर डी बोल दो तो बेलोसिटी औप गेस मॉलीक्यूल रूट थ्री आर्टी अपों एम बेलोसिटी औप साउंड गामा आर्टी अपों एम आए अब बताए अरली संदाइज बताइए रिफ्रेक्शन आंसर देना भी और जब कलर आए कलर कलर से संबन्दित आए कोश्चन तो इसके अटरे यह आकास नीला कत्रे के सिग्नल लाल संद्राइज संसेट रेड़ेश अब यह आपर क्या रिफ्रेक्शन यह एट्मोस्परिक रिफ्रेक्शन होता है ज़िए ट्विंग्लू ऑब इस्टार तारे का तिम्टिमाना ट्विंग्लिंग्लिंग ऑब इस्टार तारे का तिम्टिमाना अभी रिफ्रेक्शन आसर दे है यह देखिए जब प्रेक्शन वायों से एक काचуч में प्रवेश्च स्थराんだives कर रहा है बताईए कि यह टू ग्लार्स आपको पता है कि देबलेंट रियरर से डेंस जा रहे हैं रियरर से डेंस जा रहे हैं तो आपको पता है कीर लेकिन एक चीजा जो नहीं वदलती है इसका नाम आप्रति है कि यहीं कहां जा रहा है रियरर से डेंस distintos थेटल精 जाएनज जा रहा है बिरल से सदल में विरल जो कि रेरर से डेंस है तो एक चीज जो नहीं बदलती है इसका नाम है फ्रीक्वेंसी कि बताइए किस में परिवर्टन होता है उसी तरह का क्वेस्चन तो तरंग दैर और बेग में परिवर्टन होगा अड़ी आपको पता है एक मेडियम से जैसे एयर से म्यू में गए तो लेमडा से लेमडा बटे म्यू बीटा से बीटा बटे म्यू बीटा फ्रिंज बटते है एच आइट एच बटे म्यू इस्पीड सी सी बटे म्यू लेकिन फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती है यह इंपोर्टेंट इसल अगला क्वेश्चन का अंसर दे दीजे वही प्रिकास की बेब लेंद एर में दिये और अन्य मीडियम में दिये माध्यम का अपवर तरांग पूछा है तो मूई इपकॉल टू आप जानते हैं सी अपॉन भी और सी वरावर आपको पढ़ रखा ई वरावर एच दियू एच सी अपॉन लेंड़ा तो न्यू बरावर सी अपॉन लेंड़ा तो सी बरावर पढ़ रखा ई लेंड़ा फ्रिक्वेंसी को हमें एन से लिख रहे हैं एन लेंड़ा एर में और एन लेंड़ा ये वी कित में मीडियम में कि एन क्या लिए है हमने फ्रीक्वेंसी कि सी बराबर न्यू लेम्डा या एन लेम्डा तो आंसर भी आ जाएगा कि ऊपर एन वाली कौन्टिटी आएगी नीचे मीडियम वाली कौन्टिटी आएगी बी बोल दें बिक्की बी बता रहें बहुत बढ़िया गिराज बेटा तुम दी क्यों बता रहें मोहित भी आंसर बदला ना करें एक ही आंसर पर कायम रहें रहले स्कैटरिंग तो इन्हों इन्टेंस्टी आप स्कैटरिंग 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 इन्टेंस्टी प्रपोर्स्रल लेंडा की पावर फोर तो आंसर क्या देंगे आप दी आंसर दी देदें प्रकिडन की तीब्रता करतार अनीस बतारें बहुत बढ़ी आगे बढ़ें नौन यूनिफॉर्म देखो यूनिफॉर्म में तो आपको पता है फोर्स कैंसल हो जाएंगे एक समान जब आए तो एक ही आंसर दीना एक समान में आपको पता है टॉर्क पी साइन थीटा और एम भी साइन थीटा और नौन यूनिफॉर्म ये दो सब्द आएं आसमान आ और समान तो बोथ लिखना बोथ पॉर्स एंड टॉर्क बोथ पॉर्स एंड टॉर्क आप और समान दोनों सब्दें तो फोर्स भी और टॉर्क भी आंसर ये बोलते हैं आप फोर्स एंड भूमेंट ऑफ फोर्स यानि टॉर्क कि ये विक्की ये मोहेत गराज आंसर में होता है विटा कि दोगनी आप ब्रती की धरी सुनाई दे तो दूर तो जाओगे तो दुगनी तो सुनाई नहीं देगी इस त्रोथ की और ही जाना है तो कितना सुनना चाहरे है आप डबल बेसिक पॉर्मूला क्या है जो आप ये आप है ये आप जा रहे है ट्रेंड की तरफ जा रहे है पर ट्रेंड कैसी है रेस्ट में और आप डबल सुनना चाहरे है डबल सुनना चाहरे है ज्यादा सुनना चाहरे है तो ऊपर प्लस लिख दे नीचे माइनस ऊपर प्लस करें नीचे माइनस कितना सुनना चाहरे है वही डबल ज्यादा तभी आई ही उपर प्लस लिखने से source तो rest में है source rest में है to b minus b is equal to b हो तो b चाओ तो इसको memorize भी कर सकते हैं double का special case है double का double का special case है यह आप memorize भी कर सकते हैं बताएए lambda को हाप कर रहा है एक से आदा क्या इसके लिए e बराबर hc upon lambda यूज़ कर सकते हैं क्या e बराबर hc upon lambda applicable है यहाँ पर नहीं क्योंकि electron light की speed से नहीं चलते तो इसके लिए कौन सा formula लगेगा lambda is equal to h upon root 2 m e यह बाला formula लगेगा lambda is equal to h upon p और p की रख दिया root 2 m e तो e का जो lambda से relation मनेगा इस तरह का मनेगा lambda का square बहुत ही प्यारा question energy का lambda से inverse square में यह बालेशन रहेगा एक सी बटे लेम्डा मत लगा देना एक सी बटे लेम्डा लगा दोगी तो गलत हो जाएगा लेम्डा आदा हो रहा है एक से 0.5 हो रहा है यहनि लेम्डा आदा हो रहा है लेम्डा को आदा कर दो energy four times हो जाएगी बहुत ही बढ़ी आपको पता है e is equal to h c upon lambda charge particle के लिए नहीं लग सकता आवेसित कड के लिए e बराबर h c upon lambda photon के लिए ज़िए गामा x जो light की speed से चले बहुत ही बढ़ी आपको बताईए किसी concept पे आदारित यह question है एक electron है proton है इसके बारे में चल चाहा हम पहले भी कर चुके है यह तिरसे इसी लिए दिया जिससे आप यह formula भूलना जाए क्या हम lambda equal to h upon m भी नहीं लिख सकते लेकिन उसने energy दिये तो energy तक पहुचना पढ़ेगा भी तो lambda का m से कैसा relation है यहाँ पर अगर वो same velocity केहता तो lambda university proportional m आता m कम तो आपको पता electron का m कम है तो electron की wavelength ज़्यादा आएगी answer a बोल दो electron की wavelength क्यों ज़्यादा आ रही है क्यों इसका m कम है mass कम है next फिर से energy दिये फिर से charge particle है क्या e वर आवर h c अपन lambda लगा सकते हैं नहीं lambda is equal to h upon p p की जगे root 2 m e की तरफ जाए p की जगे root 2 m e तो lambda 1 upon lambda 2 same energy है energy same है m 2 upon m 1 क्या आप proton को जानते हैं हाँ क्या आप alpha को भी जानते हैं हाँ जानते हैं same energy है आपको पता है energy same है तो mass का अंतर आ रहा है proton का mass अगर हमने m लिखा तो alpha का mass 4 times है भई तो इस्टू बनाएगा proton की wavelength ज्यादा क्यों आ रही है क्योंकि proton का mass alpha के comparison में कम है और same velocity कह देता तो lambda का m से inversely relation आता root में नहीं आता दो crest के बीच का distance पूछ रहा है shrung ये ग्रसिली ये देखो ये जो उपर वाला portion है इसको बोलते है shrung crest ये ऊपर वाला जो point है उसको बोलते है crest और नीचे बोलते है trough, guard crest और ये distance कितरी होगी? lambda और आपको पता है 5 is equal to kx k आप जानते है 2 pi upon lambda और x कितरा होगी है? lambda तो 5 आगया 2 pi, answer c होगा answer c लगाए बेटा गलत जवाब न दे बोलो density four times कर रहा है sound की velocity gamma अगर density four times कर रहे हैं आपको केवल इतना question आता है तो इसको हाप करो बिटा, हाप करो answer a बोल दो density four times कर रहे हैं तो speed को हाप कर दो बिटा इस question का भी double roll है इस type का question gas में भी बनता है और sound में भी बनेगा क्या चाहते क्या हो, velocity डबल करना जो पूछा जाए उसका इस फार्मूला बना लिए अगर हो, टी प्रपोर्स्ट्रल भी स्क्वेर जीरो डिग्री सेंडिकेट को तो टू सेवंटी त्री केर्वें प्रपोर्स्ट्रल क्रोस क्या करना चाह रहे हैं वेलोसिटी को डबल कर दीजिए वेलोसिटी को डबल तो यह कितना आ जाएगा केल्वें 273 माइनस कर दो 819 डिग्री सेंटिक्रेट आ जाएगा बहिए डिग्री सेंटिक्रेट को जब केल्वें में बदलते हैं तो 273 एड़ करते हैं तो केल्वें को डिग्री सेंटिक्रेट में बदलेंगे तो 273 माइनस करोगे बोल दो वर्क कितने जीरो होता है बताइए वर्क किसमें जीरो होता है बताइए तो आपको पता है आइसो को रिक डबलू इजिक्वाल्टू पी डेडिटा भी याद रखना और बॉल्यम होई है जी फिर बाद में भी भी तो डबलू इजिक्वाल्टू जीरो नेक्स्ट बॉल्यम कर दिया बनवाई ये पी भी की पॉवर गामा इजिक्वाल्टू कॉंस्टेंट अप्लाई हो एडियावेटिक है आइसो थर्मल होता समतापी होता तो पी इजिक्वाल्टू कॉंस्टेंट लगा थे आंसर बताएं हाँ आइसो बारिक में प्रेसर कॉंस्टेंट बहुत बढ़िया तो पी इन्वर्सली प्रपोर्शनल भी की पॉवर गामा प्रेसर कितना है पी जीरो प्रपोर्शनल क्रॉस बॉल्यूम कितना कर दिया गया बन भाई ये तो गामा की वैलिव 4 भाई 3 इसे 2 की पॉवर 3 लिख लो एक एंसर हो जाएगा सिस्टीन पी जीरो आ जाएगा आंसर भी बोल दो पी बी की पॉवर गामा इस इक्वल टू कॉंस्टेंट पी बी की पॉवर गामा इस इक्वल टू कॉंस्टेंट पी बी की पॉवर गामा इस इक्वल टू कॉंस्टेंट कि गजेंद्र भी अंशर बता रहें मोहिट करतार अनिस बहुत बढ़ा नेक्स्ट कि आपको इंगे और अइक्सपेरिमेंट पता है के प्रपोर्शनल l-square याद रखना इसको के प्रपोर्शनल एल इसक्वेर इंगें और एक्सपेरिमेंट है के प्रपोर्शनल L स्क्वेर तो K1 अपॉन K2 L1 अपॉन L2 का स्क्वेर L1 L2 दस वटे 25 दोनों का स्क्वेर कर दो 100 वटे 625 बन अपॉन 6.2 भाई बोल दो आप बोल दो क्यों हो जाएगा अनीस आंसर गलत क्यों दे रहे वीटा करतार बालक सही अंसर दे रहा है A अंसर बहुत बढ़िया सबसे कम रेंज आपको पता है 45 पर तो रेंज सबसे ज़्यादा होती है 360 पर तो A की रेंज आईगी जब दो इंगल का समना 90 है तो आंसर क्या होगी है पंदर डिगरी A ज़्यादा कहता तो अपन आर लगाते 360 पर एक ही रेंज है बोल दो देखो दो कंपोनेंट होते है प्रोजेक्ट टाइल में यहाँ टॉप और इस टॉप नहीं कहते यहाँ पर इसको कहते है यू साइन थीटा और इधर वाले को कहते है यू कॉस थीटा टॉप पर ये तो जिन्दा है यू कॉस थीटा U sin theta खतम हो गया तो टॉप पर कौन बचा U cos theta और ध्यान रखना पूरे projectile motion में U cos theta constant रहता है cos में constant छुपा है In projectile motion horizontal component U cos theta is equal to constant प्रच्छे पिगती में वेक का 36 गटक नियत रहता है बता रिये resolving power वड़ा रहे है power power में आपको भी नजर आ रहा है violet की ज़्यादा होगी क्या कर रहा है लाल के इफ्तान पर नीडा तो बैगनी नीडा इनकी पड़ा दो लाल की तो कम होगी कोई formula बता पाएंगे energy का power का हाँ बता पाएंगे d upon 1.22 lambda ये तो टेलिस्कोप में लिखाया है और माइक्रोइस्कोप में 2 mu sin theta upon lambda lambda से relation उल्टा है energy का power का lambda से relation कैसा होता है उल्टा बोल दो बोल ये आप ब्रती पूछिए formula हम बता देते हैं k equal to m omega square kdr 4.84 m कितना है 0.98 omega square 484 ये तो 22 हो जाएगा लगबग 98 ये तो 22 आगया बटे 10 तू पाइंट्टू कर दें है आपके x square पढ़ रखा है कि एक बटे दो m omega square x square भी पढ़ रखा होगा k equal to m omega square k spring constant है clear नहीं दिख रहा गिर्राज प्रिजापती बेटा है था होई नहीं सकता clear नहीं दिख रहा हो आप mobile की quality बढ़ा दो बताओ जब भी stat का equation हो a sin theta प्लस b cos theta amplitude लिखा करें root a square प्लस b square यह important है तो amplitude कर दो root a square प्लस b square तो दो नहीं बारी चार है तो चार का square ही कर दें आप दो नहीं बार चार का square आज की बात रखते हैं यहीं तक मिलते हैं कल कुछ नए points के साथ और model paper के साथ धन्यबाद जय हिंद जय भारत